नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज का video super TET, TET, VDO और KVS के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और अदर एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट। तो आज के इस वीडियो में आपको संख्या पद्धति से रिलेटेड सारे ट्रिक्स बताऊंगा जिससे आप दो से तीन सेकंड के अंदर कोई भी मैथमेटिक्स कर पाएंगे। तो बढ़ते हैं क्वेश्चन की तरफ। सबसे जो पहला क्वेश्चन है वो लेते देखिए, गुणनफल इतना में इकाई अंक क्या है? क्या कौन सा इकाई अंक पूछ रहा है, इकाई अंक क्या है? तो मैंने आपको ट्रिक बताया हुआ है कि सबसे इकाई अंक अगर पूछता है तो सबसे लास्ट वाला नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे। तो यहाँ से चार, आठ, सात और तीन को मल्टीप्लाई करेंगे। तो कैसे करेंगे देखिए, आठ चौका बत्तीस, तो लास्ट बत्तीस का इकाई अंक क्या है, दो है, तो यहाँ पे रखेंगे दो, दो हुआ गुना सात दूना चौदह, तो कितना आता है, चौदह आता है। तो चौदह में इकाई अंक क्या है, चौदह में इकाई अंक है चार, अब बचा क्या तीन, तो चार तिहाई बारह, चार तिहाई बारह, तो इकाई अंक क्या है दो, तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर वन, दो आंसर हो जाएगा। फिर से मैं बताता हूँ आपको, सबसे पहले चार, आठ, सात और तीन में मल्टीप्लाई करना है। कैसे मल्टीप्लाई करना है, चार से आठ में बत्तीस होता है तो दो बचा गुना सात से तो चौदह आता है, तो चार बचा लास्ट का, चार में तीन का तो गुना तीन, तो चार तिहाई बारह, तो ऑप्शन हो जाएगा दो। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर एक आंसर हो जाएगा दो। बढ़ता है नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो जो क्वेश्चन अगला ये देख सकते हैं आप कि उन्नीस सौ इक्कीस का पावर है पैंतालीस में इकाई अंक क्या होगा। तो मैंने आपको बताया है कि जीरो, वन, फाइव और सिक्स, जीरो, एक, पाँच और छः, इसका कोई भी पावर हो, कोई भी संख्या पावर हो, दो हज़ार आठ हो या कोई भी पावर हो, अगर इसका कोई पावर है तो इसका संख्या बदलता नहीं है, मतलब इसका अंक बदलता नहीं है, तो इसका इकाई अंक भी एक ही हो जाएगा। ठीक है, फिर से बता रहा हूं मैं आपको, एक है, अगर इसका पावर पैंतालीस करे, दो हज़ार करे, उसका पावर क्या आ जाएगा, उसका इकाई अंक बदलेगा नहीं, यही रह जाएगा। तो कौन कौन से नंबर रहे, जीरो का पावर कुछ भी हो, या वन का पावर कुछ भी हो, या फाइव का पावर कुछ भी हो, या फिर सिक्स का पावर कुछ भी हो, तो इस नंबर के लास्ट में क्या है, एक है लास्ट में, तो इसका पावर कुछ भी हो जाएगा, उसका आंसर यही रह जाएगा। ठीक है, तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करें इस वीडियो को, ताकि वो भी KVS VDO और सुपर टेट की एग्जाम की तैयारी आसानी से कर पाएँ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं कि संख्या बारह का पावर दो हज़ार दो है, इसमें इकाई अंक क्या होगा। तो देखिए मैंने बताया था कि जीरो, वन, फाइव और सिक्स, इसका पावर कुछ भी रहे तो आंसर क्या होगा, वो नंबर ही रह जाएगा। लेकिन यहाँ पे क्या है, पावर यहाँ पे दो है, लास्ट में क्या है, संख्या में दो है। तो कैसे करेंगे, सबसे पहले इसको ट्रिक करने के लिए जो दो हज़ार पावर दिया हुआ है तो इस पावर को हम लोग चार से डिवाइड करते हैं, ये ट्रिक है, चार से डिवाइड करते हैं तो इसका जो शेषफल क्या आ जाएगा, इसका शेषफल बचेगा दो। ठीक है, इसका शेषफल बचेगा दो। इसका कहने का मतलब है कि बारह का पावर अब हो जाएगा दो, यानी एक सौ चौवालीस, तो इसमें इकाई अंक क्या है, चार, तो इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। फिर से बता रहा हूँ आपको, जब भी ऐसा कोई संख्या मिल जाए जिसका पावर बहुत बड़ा है तो उस पावर को चार से डिवाइड करेंगे, चार से डिवाइड करेंगे तो इसको चार से जब भाग देंगे हम लोग तो इसका शेषफल बच जाएगा दो। तो इस शेषफल को इस नंबर के पावर पे हम लोग चढ़ा देंगे। तो बारह का स्क्वायर मतलब बारह का वर्ग करेंगे तो एक सौ चौवालीस आता है और चौवालीस के लास्ट में इकाई अंक क्या है, चार है, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा सी, यानी ऑप्शन नंबर सी चार आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। दोस्तों जो अगला क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हर बार एग्जाम में इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो क्वेश्चन है कि एक से सौ तक सभी संख्याओं का योग कितना होगा, एक से सौ तक सभी संख्याओं का योग कितना होगा। तो मैंने आपको बताया था कि ऐसा कोई भी प्रश्न पूछे तो सबसे पहले हम लोग क्या लिख सकते हैं, एक दो तीन ऐसे कर करके सौ तक लिखेंगे। तो इसमें सबसे पहला संख्या कौन सा है, पहला अंक एक है, प्लस आखिरी अंक क्या है, सौ है, तो प्लस सौ और बटे में दो, और गुना क्या करेंगे, टोटल कितने संख्या है, सौ है, टोटल एक सौ संख्या है। फिर से आपको बता रहा हूं, ध्यान से देखिए। तो पहला संख्या एक है, उसमें टोटल नंबर ऑफ संख्या कितना है, एक सौ है, डिवाइडेड बाई दो, और टोटल नंबर ऑफ संख्या कितने है, एक सौ संख्या है, तो एक सौ। तो इसको हम लोग काटेंगे तो दो से पचास बार में, और ये हो जाएगा एक सौ एक, तो एक सौ एक गुना पचास, तो जब मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका ऑप्शन नंबर आ जाएगा बी, यानी पचास पचास, ये हो जाएगा आपका आंसर। बहुत ही इजी क्वेश्चन है और ये बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो आप देख सकते हैं अगला क्वेश्चन क्या है, अस्सी तक सभी सम संख्याओं का योग कितना है। अस्सी तक सभी सम संख्याओं का, सम मतलब क्या होता है, जो कि दो से डिविजिबल है, दो से डिवाइड होते हैं और खुद से भी डिवाइड होते हैं। तो पहला क्या होगा, दो चार छः आठ, ऐसे कर करके कहाँ तक, अस्सी तक जाना है। तो ये भी पिछले सर पिछले की तरह ही है। तो पहला संख्या क्या है, दो है, और आखिरी संख्या क्या हो जाएगा, अस्सी है। उसको डिवाइड करेंगे दो से गुना, टोटल नंबर ऑफ संख्या कितने होंगे, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे टोटल सम पूछा हुआ है। तो अगर अस्सी संख्याएं हैं तो उसमें चालीस क्या होंगे, चालीस सम होंगे और चालीस विषम होंगे। ध्यान से सुनिए मैंने क्या बोला कि अगर अस्सी संख्या है टोटल तो उसमें चालीस होंगे सम और चालीस होंगे विषम। यानी क्या होगा कि पहला संख्या दो था, आखिरी संख्या अस्सी है, उसको दो से डिवाइड करेंगे गुना चालीस सम संख्या को उसमें मल्टीप्लाई कर देंगे। ठीक है, तो क्या आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा बीस और यहाँ पे eighty two, eighty two into twenty कितना हो जाएगा, बयासी गुने बीस कितना हो जाता है, सोलह सौ चालीस। तो ऑप्शन नंबर बी ये आपका सही आंसर हो जाएगा। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो जरूर इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब किए बगैर ना जाएं। सब्सक्राइब करने के बाद तुरंत एक बेल का आइकॉन आता है, उसको जरूर प्रेस कर लें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो ये था क्वेश्चन। सबसे पहले क्या किया हम लोगों ने, दो, उसके बाद आखिरी संख्या अस्सी, उसको दो से डिवाइड कर दिए, उसके बाद गुना किए किससे, चालीस से। चालीस क्योंकि अस्सी में चालीस संख्या जो है विषम होंगी और चालीस संख्या होंगी सम होंगी, तो हमको सम चाहिए, तो यहाँ से काट कूट करके आपका जो आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी सोलह सौ चालीस। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
दोस्तों अगला क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में आ चुका है। तो जो क्वेश्चन आप देख सकते हैं कि प्रथम 20 विषम संख्याओं का योग है। 20 विषम संख्या, विषम संख्या मतलब क्या, एक तीन पाँच जो कि खुद से कटे और एक से कटे, सात, ऐसे कर करके अगर 40 होते तो कितने होंगे, लास्ट जो है उनचालीस होंगे। क्यों, 20 का अगर डबल करेंगे तो कितना आएगा, 20 का डबल करेंगे तो 40 आएगा, और 40 जो है विषम संख्या नहीं है, सम संख्या है, तो उससे कम लेंगे उनचालीस। तो ध्यान से देखिए ट्रिक क्या है, तो एक से, एक से लेके उनचालीस तक। तो मैंने क्या बताया था, सबसे पहले क्या करेंगे, पहला संख्या प्लस दूसरी संख्या मतलब आखिरी संख्या डिवाइडेड बाई टू गुना में अगर 40 है संख्या तो उसमें क्या होंगे, अगर 40 संख्या है तो उसमें 20 विषम होंगे और 20 सम होंगे। हमको किससे मतलब है, हमको मतलब है विषम से। तो यहाँ पे पहली संख्या एक थी, आखिरी संख्या उनचालीस थी, उसको दो से डिवाइड कर दिए और विषम संख्या कितनी होंगी, 20 होंगी। तो दो से दस बार में यहाँ पे आ गया चालीस और दस, चार सौ। तो यहाँ पे चार सौ जो है इसका सही आंसर हो जाएगा, इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा, इसका ऑप्शन हो जाएगा बी, ये आपका सही आंसर हो जाएगा। मैं तीन क्रमागत प्राकृतिक संख्याओं का योग सतासी है, तो बीच वाली, बीच वाली यानी मध्य वाली संख्या क्या होगी। तो ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अगर स्टूडेंट जो है बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं। देखिए ध्यान से, सतासी है, उसको तीन क्रमागत संख्या दी है, तो इसको तीन से डिवाइड कर देंगे, तो सतासी बटा तीन, तो तीन से अगर डिवाइड करेंगे इसको कितना आ जाएगा, तीन दूना छः, उधर दो बचा तीन नौ सत्ताईस, ठीक है, तो ट्वेंटी नाइन। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा, ट्वेंटी नाइन, उनतीस है, तो मध्य वाली संख्या उनतीस है, तो इसके पहले वाली संख्या क्या होगी, अट्ठाईस। तो अगर छोटी संख्या पूछती तो क्या निकलता आंसर, अट्ठाईस, और बड़ी संख्या पूछता तो क्या निकलता, तीस, क्योंकि अट्ठाईस उनतीस तीस ये मध्य है, ये वाला जो है मध्य है, तो ये बड़ी होगी और ये छोटी होगी, तो हमको मध्य पूछा था इसलिए इसका आंसर हो जाएगा बी, ऑप्शन नंबर बी उनतीस। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखिए जो अगला क्वेश्चन है आप देख सकते हैं यहाँ पे पांच क्रमागत विषम संख्याओं का योग पचपन है, तो सबसे बड़ी संख्या क्या होगी, यहाँ पे बड़ी संख्या पूछी हुई है, तो पचपन है और पांच है, तो पचपन डिवाइडेड बाई फाइव, पांच से ग्यारह बारे में कटेगा, तो क्या हो जाएगा इसका आंसर, ग्यारह होगा ये, लेकिन ये मध्य नहीं पूछा, ये मध्य निकला हुआ है, और इसके पहले होगा दस और इसके बाद होगा बारह, ठीक है। तो सबसे पहले देखेंगे पचपन divided by five equals to eleven हुआ, ये मध्य निकला, इसके बाद वाला संख्या क्या होगा, बारह, ये बारह है लेकिन बारह क्या है, विषम संख्या पूछा हुआ है, तो विषम संख्या नहीं है, तो और एक बढ़ा के लेंगे तेरह, तो इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ये तेरह से मैच कर रहा है।
बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों अगला क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये हर बार एग्जाम पूछा जाता है और हर क्वेश्चन में आपको KVS का हो, VDO का हो, सुपर टेट का हो या सीटेट का या यूपी टेट का हो, किसी भी मैथ्स के क्वेश्चन में ये प्रश्न आपको बहुत ही कॉमन मिल जाता है। तो क्वेश्चन क्या है, दो संख्याओं का योग 40 है और उनका अंतर 6 है, तो बड़ी संख्या क्या होगी? तो इसका जो ट्रिक है बहुत ही सिंपल ट्रिक है। अगर बड़ी संख्या पूछी है तो 40 और 6 इन दोनों को जोड़ देंगे, 40 और 6 को जोड़ देंगे और 2 से डिवाइड कर देंगे। क्या करेंगे, 40 और 6 को तो छियालीस हो गया, 40 और 6 को जोड़ेंगे तो छियालीस बट्टा दो, मतलब कितना आ जाएगा इसका आंसर, इसका आंसर हो जाएगा 23। तो ऑप्शन नंबर बी 23 आपका आंसर हो जाएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उसी तरह का नेक्स्ट क्वेश्चन है, वहां पे था कि बड़ी संख्या, यहाँ पे पूछा है छोटी संख्या क्या होगी, तो जब छोटी संख्या पूछे तो माइनस कर देंगे, तो 36 और 12 में माइनस करेंगे, 36 माइनस 12 कितना हो जाता है, यहाँ पे 24 हो जाता है, उसको 2 से डिवाइड कर देंगे तो इसका आंसर हो जाएगा 12। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या किया मैंने, अगर बड़ी संख्या पूछे तो दोनों को जोड़ देंगे और छोटी संख्या पूछे तो दोनों अंकों को घटा देंगे। तो 36 माइनस बारह कितना होता है, 24 होता है, और 24 को 2 से डिवाइड करेंगे तो आंसर आ जाएगा 12। ऑप्शन नंबर बी 12 आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। दोस्तों अगला क्वेश्चन जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, स्टूडेंट्स इसको क्वेश्चन में बहुत ही कंफ्यूज हो जाते हैं, ध्यान से क्वेश्चन पढ़िएगा पहले कि दो संख्याओं का योगफल और गुणनफल क्रमशः ग्यारह और अठारह दिया हुआ है, तो संख्याओं का व्युत्क्रम यानी अपोजिट संख्या का योग क्या होगा, योग क्या होगा, ध्यान से इस क्वेश्चन को पढ़ेंगे, योग क्या होगा। तो इसका सिंपल सा ट्रिक है, क्या ट्रिक है, योगफल और गुणनफल दिया हुआ है, बस इन दोनों को जो है बटे में लिख देंगे, योग बटा गुणनफल, योग बटा गुणनफल, कितना योग दिया ग्यारह और गुणनफल दिया अठारह, बस इसका आंसर हो जाएगा ग्यारह बटा अठारह। बहुत ही सिंपल सा ट्रिक है। क्या करेंगे, योग पूछे या अंतर पूछे, सवाल में सबसे पहले जो योगफल होता है उसको लिखेंगे ग्यारह और जो गुणनफल होता है यहाँ पे अठारह, ग्यारह बटा अठारह इसका आंसर हो जाएगा। तो दो संख्याओं का गुणनफल और योगफल दिया हुआ है तो उनके व्युत्क्रम का योग क्या होगा, गुणनफल, योगफल बटा गुणनफल, मतलब ऑप्शन नंबर डी ये आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन भी सेम है बट थोड़ा अलग है। क्या क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, यहाँ पे व्युत्क्रम का अंतर पूछा गया तो कोई फर्क नहीं पड़ता है, जो हम लोग ट्रिक जानते हैं उसी ट्रिक से होगा। यहाँ पे अंतर, तो अंतर बटा गुणनफल बटा गुणनफल ये आंसर होगा। तो अंतर कितना दिया है पाँच और गुणनफल कितना दिया छत्तीस, तो पाँच बटा छत्तीस ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। दोस्तों ये था आज आपके लिए संख्या पद्धति का सीटेट, टेट, VDO और KVS के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि संख्या पद्धति यानी NUMBER SYSTEM से रिलेटेड था। अगला क्वेश्चन जो होगा आपके लिए बनाऊंगा मैं, अगर आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब किए बगैर ना जाएं, और सब्सक्राइब करने के जस्ट बाद ही एक बेल का आइकन आता है, उसे ज़रूर प्रेस कर लें। अगर आपको इस वीडियो से कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। और अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए, फ्री में पीडीएफ चाहिए, तो हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करें, जिसका नंबर है seven zero double four three two three one seven three. तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। Thanks for watching the video.